दोस्तों, अगर आप लोग कर रहे हैं सीए एग्जाम की तैयारी तो आपकी इस तैयारी में चार चांद लगाने के लिए आ गया है अनअकैडमी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मई 2021 के लिए अटेम्प्ट की तैयारी कर रहे हैं, वो भी CA Foundation की, तो आपके लिए एक स्पेशल बैच ऑर्गेनाइज किया जा रहा है जो कि स्टार्ट होने वाला है 18 जनवरी 2021 से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर CA Foundation aspirants के लिए 18 जनवरी 2021 से अनअकैडमी ने एक स्पेशल बैच ऑर्गेनाइज किया। बहुत ही मज़ेदार बैच होने वाला है क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे टॉप फैकल्टी मेंबर आपको पढ़ाएंगे, जैसे आपके सुधीर सचदेवा सर हो गए, जतिन सर हो गए, सतीश सर हो गए, ये सारे टॉप एडुकेटर्स हैं। इनकी ट्रिक्स और टिप्स अगर आप समझ लो तो समझ जाओ कि आपका अटैम्प्ट तो बिल्कुल निकलेगा ही निकलेगा, हो ही नहीं सकता कि आप क्लियर ना कर पाओ। दोस्तों इनके जो सब्सक्रिप्शन पैक है उसके अंदर आपको सारे टॉप एडुकेटर्स पढ़ाएंगे, लाइव इंटरेक्शन क्लास होंगी, इवन आप अपने डाउट भी ऑन the spot पूछ सकते हैं। इनके time to time mock test papers होते हैं, इनके लाइव क्विज होते हैं, जिनको कंडक्ट करने के बाद अगर आपकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा निखर जाएगी अगर आप तरीके से और डेडिकेटेड होकर पढ़ते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी एक ही सब्सक्रिप्शन में। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार विजिट ज़रूर करना। और दोस्तों खास बात यह है कि इनके जो सब्सक्रिप्शन पैक है ना, आप उनकी फ़ीस देखो, बड़ी ही नॉमिनल फीस है। एक महीने का भी पैक है, तीन महीने का भी है, छः महीने का, बारह महीने का। कोशिश करो कि आप बारह महीने का लो, क्योंकि भाई एक साल तो प्रिपरेशन आप करते ही हो, बाकी आपके अकॉर्डिंगली जैसे आपको नीड हो वैसे आप करो। और दोस्तों इनके सब्सक्रिप्शन पैक में अगर आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट चाहिए तो आप एक referral code use करिए EEH10। जैसे आप EEH10 डालेंगे आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो देरी किस बात की, जब आपके पास सारी चीज़ें अंडर वन रूफ और वन एप्लीकेशन पे मिल रही है तो जल्दी से इस डील को ग्रैब कर लो। लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एक बार विजिट जरूर करना। और ये चीज़ें अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर के साथ जरूर शेयर करना, because sharing is the caring. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का चैप्टर जिसका नाम है money and banking. दोस्तों मनी एक अलग चैप्टर है और बैंकिंग एक अलग चैप्टर है, तो मैं आपको दोनों ही चैप्टर करवाऊंगा इस वीडियो लेक्चर सीरीज के अंदर। दोस्तों एक बात मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूं कि अगर आप तरीके से पढ़ोगे ना तो अगले आधे घंटे के अंदर आपके दिमाग में सारे के सारे कॉन्सेप्ट छप जाएंगे, ये मेरा वादा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं मनी क्या है। दोस्तों देखो मनी सबसे इंपॉर्टेंट इवोल्यूशन है हमारी, रिवोल्यूशन है हमारी इंडिया में, क्योंकि मनी के बिना कुछ भी नहीं होता। आप जानते हो आज की डेट में कोई भी ट्रेड करना हो या कोई भी काम धंधा करना हो उसके लिए एक्सचेंज करना बहुत ज़रूरी है। तो मनी के आ जाने से बहुत सारी चीज़ें हमारी सॉल्व हो गई, क्योंकि मनी से पहले हमारे जो सिस्टम चलता था ना वो चलता था बार्टर सिस्टम। ऐसे समझ लो बार्टर सिस्टम का मतलब होता था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा वाली बात, मतलब यहाँ पर पैसों की बात नहीं होती थी। जैसे आज की डेट में हमारे घरों में बार्टर सिस्टम चलता है, जैसे आप जानते हो कि हमारे घरों में आज भी जो हमारी मम्मी है वो क्या करती हैं कि पुराने कपड़े देकर कोई बर्तन ले लेती हैं या बाल्टी ले लेती हैं, प्लास्टिक का कोई इक्विपमेंट ले लेती हैं। तो ये क्या है, एक बार्टर सिस्टम है जिसमें हमें कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं देनी होती, बल्कि गुड्स एंड सर्विसेज के बदले हमें गुड्स एंड सर्विसेज ही मिलती है और इसी सिस्टम को बोलते हैं बार्टर सिस्टम। तो जब हमारे देश में मनी का इवैल्यूएशन नहीं हुआ था, उससे पहले हमारे यहाँ पर बार्टर सिस्टम ही चलता था, ठीक है। और ये वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा फेमस था। देखो मीनिंग की बात करते हैं कि बार्टर सिस्टम का मतलब क्या है। तो देखो लिखा हुआ है it refer to exchange of goods for goods, goods के बदले गुड्स देना। इकॉनमी के अंदर ये डायरेक्ट बार्टर सिस्टम होता था गुड्स एंड गुड्स के बदले, तो इसको सी टू सी इकॉनमी भी कहा जाता है। सी टू सी इकॉनमी का मतलब जानते हो क्या होता है? कॉमोडिटी टू कॉमोडिटी इकॉनमी। आप नीचे एग्जांपल में देख सकते हो, यहाँ पर मिस्टर ए ने गुड्स एंड सर्विसेज दी बी को, या कह लो राइस दिया, तो बदले में मिस्टर बी ने भी उससे वीट दिया। मतलब कहने का ये कि कोई भी पैसों की ट्रांजेक्शन नहीं हुई और इसी को बोलते हैं बार्टर सिस्टम। और वही लिखा हुआ है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। This system is called barter system. लेकिन बार्टर सिस्टम, सिस्टम की कुछ खामियां थी। सबसे पहली खामी थी lack of double coincidence of wants. जब भी हमें कोई ट्रांजैक्शन करनी होती थी तो हम सिर्फ उसी व्यक्ति से वो ट्रांजैक्शन करते थे जिसको सामने वाले को भी वही चीज़ की ज़रूरत है जो मैं उसे देने को तैयार हूँ। लेट सपोज कि मेरे यहाँ पर दो चीज़ों की खेती होती है, वो है गेहूँ और बाजरा। अगर मुझे चावल खरीदने हैं सामने वाले व्यक्ति से तो मुझे देखना पड़ेगा कि सामने वाला व्यक्ति भी गेहूं और बाजरा चाहता हो, तभी मैं उसके साथ कोई ट्रांजैक्शन कर सकता हूं, अदरवाइज मैं उसके साथ कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता। इसका मतलब यहाँ पर ट्रांजैक्शन करने के लिए दोनों की सहमति और दोनों की इच्छा सेम होना ज़रूरी है, और ये ज़रूरी नहीं था कि हमेशा हो ही हो। तो इसलिए सबसे पहली प्रॉब्लम आती थी डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की। Number two, lack of common measure of value. देखो आज की डेट में पैसा है तो पैसों से हम बता सकते हैं कि भाई इसकी वैल्यू सौ रुपये है, दो सौ रुपये है, लेकिन पहले ये आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल होता था कि अगर हम एक किलो गेहूं देंगे तो बदले में कितने आ, किलो चावल देने चाहिए, तो कोई मेजरमेंट नहीं था, मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट नहीं था, तो बहुत ही दिक्कत होती थी। अंधाधुंध चीज़ें चलती थी, कोई आ, दो बोरी के बदले एक बोरी आ, सी, वो देता था आ, चावल, कोई कुछ देता था, तो कोई कॉमन मेजर नहीं था। Number three, lack of standard of deferred payment. एक बात बताओ, आज की डेट में अगर आप किसी को पेमेंट ना करो तो वो आपसे इंटरेस्ट चार्ज करता ही नहीं करता, करता है ना? ठीक उसी तरह पहले ऐसा होता था क्या? नहीं होता था। पहले आप कितनी भी पेमेंट डिले कर दो, कोई पता नहीं होता था कि इसके बदले एक्स्ट्रा कितना गेहूं कितना चावल है, कोई भी अंदाज़ा नहीं था। Number four, lack of storage of value. अगर मैं बोलूँ आज की डेट में मेरे पास इतनी धन दौलत है, आज की डेट में आप लोगों के पास इतनी धन दौलत है, तो उसको हम मेजरमेंट कर सकते हैं, एक वैल्यू आइडेंटिफाई कर सकते हैं, दस लाख, बीस लाख, एक करोड़, दो करोड़। लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले क्या बोलेंगे कि भाई हमारे यहाँ पर क्या एक कमरा पूरे गेहूँ से भरा हुआ है या दो कमरे चावल से भरे हुए हैं, ऐसे बोलेंगे नहीं, कोई भी स्टोरेज वैल्यू नहीं होती थी। तो ये सबसे बड़े यहाँ पर ड्रॉबैक्स थे बार्टर सिस्टम के, ठीक है। यही मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किए हुए पूरे। Lack of double coincidence of one, दोनों साइड से जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई होनी चाहिए। Lack of common measure of value कि कितने किलो चावल के बदले कितने किलो गेहूं देने चाहिए, इस चीज़ की बहुत बड़ी कमी होती थी। Lack of standard of deferred payment कि अगर कल को क्रेडिट ट्रांजेक्शन होती है तो कितना आप इंटरेस्ट चार्ज करोगे, ऐसा कुछ भी पहले नहीं होता था।
Lack of storage of value, आज के में पैसे को स्टोर करके और वैल्यू करके निकाल सकते हैं, लेकिन उन दिनों पर ऐसी कोई भी स्टोरेज वैल्यू नहीं होती थी, क्योंकि वेजिटेबल फ्रूट्स को आप कितने टाइम तक अपने पास स्टोर करके रख लोगे, तो ये सारी प्रॉब्लम थी। तो इसके बाद क्या हुआ, देखो जब भी हम एक्सचेंज करते थे तो उस टाइम तो बार्टर सिस्टम चलता था, जिसकी ड्रॉबैक्स आपने ये देखी चार हैं। तो इन ड्रॉबैक्स को रिमूव करने के लिए एक कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया गया जिसका नाम था मनी। क्या नाम था? मनी। और इसने सारी की सारी ड्रॉबैक्स को, ये सारी की सारी लिमिटेशंस को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। मनी के आ जाने से बार्टर सिस्टम की सारी की सारी लिमिटेशंस क्या हो गई, खत्म हो गई। तो मनी क्या होता है? मनी हर उस चीज़ को बोलते हैं जो as a medium of exchange लिया जाता है, जिसकी अपनी एक वैल्यू होती है, स्टोरेज वैल्यू होती है, और उसको हम डेफर्ड पेमेंट में यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर कॉइन्स, करेंसी नोट्स, चेक वगैरह इशू होते हैं। बात करते हैं फंक्शन ऑफ मनी की। फंक्शन ऑफ मनी क्या होता है? प्राइमरी फंक्शन होता है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। ये बात सच है कि जब भी हम मनी का इस्तेमाल करते हैं तो एक्सचेंज के रूप में करते हैं। जैसे आप किसी से गुड्स एंड सर्विसेज लेते हो तो बदले में आप एक्सचेंज में क्या देते हो, मनी देते हो। या मान लो आप किसी को कोई गुड्स एंड सर्विसेज देते हैं तो आप बदले में क्या लोगे, मनी लोगे। तो मनी क्या है, एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। Number two, measure of value. Money की एक निर्धारित वैल्यू होती है। लेट सपोज मैं कहीं घूमने के लिए गया तो मैं क्या बोलूँगा, भाई मेरे वॉलेट में दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, ये नहीं, उसकी एक मेजरमेंट वैल्यू है। बात करते हैं सेकेंडरी फंक्शन की, स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट। कल को अगर मैं किसी की पेमेंट नहीं कर पाया या किसी ने मेरी पेमेंट नहीं की तो मैं उस पर इंटरेस्ट चार्ज कर सकता हूँ। Number four, storage of value. आज मेरे बैंक अकाउंट में इतने करोड़ रुपए, इतने लाख रुपए, ये क्या है, स्टोरेज ऑफ वैल्यू है। तो मनी में स्टोरेज ऑफ वैल्यू पाई जाती है। कुल मिला के आप इतना समझो कि बार्टर सिस्टम के जितने भी ड्रॉबैक्स थे वो सारे के सारे मनी के फंक्शन में कवर हो गए। ठीक है, अब बात करते हैं मनी सप्लाई। यहाँ से क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, तो ध्यान से सुनना। मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर इकोनॉमी के अंदर कितना पैसा सर्कुलेट कर रहा है उसको बोलते हैं मनी सप्लाई। लेट सपोज मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि आज 2021 के अंदर हमारे यहाँ पर कितना मनी जो है वो सर्कुलेट हो चुका है इकोनॉमी के अंदर, नए नोट्स के थ्रू और पुराने नोट्स के थ्रू। उस एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे जब हम इस चीज़ को मेजर करते हैं, that is called money supply. Government देखती है, आरबीआई टाइम टू टाइम देखती है कि हमने कितने नए नोट छापे हैं और आज की डेट में मान लो, लेट सपोज कि आज की डेट है 1 अप्रैल 2022, तो 1 अप्रैल 2022 को कितने नोट हमारे यहाँ पर इशू हो चुके हैं, कितने इकोनॉमी में नोट सर्कुलेट हो रहे हैं, इसको जब हम कैलकुलेट करते हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, that is called money supply. ठीक है, तो देखो क्या लिखा हुआ है, till nineteen sixty seven sixty eight Reserve Bank of India used only narrow concept of money supply. ये बात सच है, ये ईयर याद कर लो, एमसीक्यू में पूछा जा सकता है या फिल इन द ब्लैंक्स में, कि हमारे यहाँ पर मनी सप्लाई का जो कॉन्सेप्ट पहले चलता था वो नैरो कॉन्सेप्ट कब तक चलता था, तो आप लिखकर आ सकते हैं 1967 से 68 तक। लेकिन 1977 में इसका ऑल्टरनेटिव मेथड ढूंढा गया और तब हमने, हमने मतलब आरबीआई ने चार इंस्ट्रूमेंट निकाले, M one, M two, M three, M four. आपको ना इसके अंदर के ये इंस्ट्रूमेंट याद करने हैं, एम वन में क्या आता है, एम टू में क्या आता है, एम थ्री में और एम फोर में। वैसे अभी हमारे सिलेबस में एम वन है सिर्फ, M two, M three, M four cut चुका है, बट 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 एक लाइन का है, याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जामिनर अगर दिमाग घूम गया और अगर पूछ लिया एमसीक्यू में तो हम भाई नहीं चाहते हमारे एक भी नंबर जाए, ठीक है। देखो एम वन में क्या आता है, मैं आपको ना याद करने का तरीका बताऊं। एम वन में देखो सबसे पहली चीज़ ये देखो, जब आप किसी से पैसे मांगते हो तो सामने वाला ऑन द स्पॉट पैसे कैसे देगा, या तो अपने वॉलेट से निकाल के देगा, अपने डेबिट कार्ड से निकाल के देगा, अपने क्रेडिट कार्ड से निकाल के देगा। बट आप कहते हो नहीं मुझे और चाहिए, फिर वो क्या करता है, बैंक में जाता है, चेक के थ्रू पैसा निकालता है, फिर कहते हैं नहीं और हमें पैसा दो, फिर वो क्या करता है अपनी एफडी तोड़वाता है। मतलब कहने का जो ज़्यादा लिक्विड अमाउंट है ना वो एम वन होगा, फिर उससे कम लिक्विड अमाउंट एम टू में होगा, फिर उससे कम लिक्विड अमाउंट एम थ्री में होगा, और एम फोर में तो बहुत ही कम लिक्विड अमाउंट होगा। लिक्विड का मतलब होता है कि तुरंत कैश में कन्वर्ट कर देना। जैसे लेट सपोज मैंने अपने फ्रेंड से पैसे उधार मांगे तो उसने कहा कि भाई ठीक है मैं तुझे पैसा देता हूँ, currency and coin with public, जो मेरी जेब में पैसा है ये रख ले। नंबर टू मेरी डिमांड डिपॉजिट है वो तू रख ले, और अदर डिपॉजिट आरबीआई में रख ले। ये कहलाता है एम वन, जो हाईली लिक्विड है, जो ईजिली कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। एम टू में क्या क्या आता है, एम वन के तो सारे कंपोनेंट आते हैं, फिर आपकी कोई सेविंग अकाउंट पोस्ट ऑफिस में खुला हुआ है वो भी एम टू के अंदर आ जाएगा। एम थ्री में क्या होगा, एम वन के पार्ट सारे कवर होंगे और जो आपके टाइम डिपॉजिट होता है, एफ डी होती है बैंक्स में, वो कवर हो जाती है। एम फोर के अंदर एम थ्री का पार्ट कवर होता है और total demand deposit with post office saving, इसके अलावा कोई अपने एफ डी वगैरह, अ, पोस्ट ऑफिस में कराई वो इंक्लूड है। तो एक हम्बल रिक्वेस्ट है, आप M one, M two, M three, M four के कॉम्पोनेंट्स को याद कर लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपसे एमसीक्यू के दौर पर पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ, एक केस स्टडी को डिस्कस किया हुआ, ध्यान से देखो, ये केस स्टडी डीमोनेटाइजेशन पे है। क्वेश्चन कह रहा है कि after demonetisation people deposit the old currency into the bank, it will decrease the money supply in the economy. जैसा आप जानते हैं जब डीमोनेटाइजेशन, जिसे हिंदी में बोलते हैं नोटबंदी, जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो लोगों ने अपनी पुरानी करेंसीज को बैंक में डिपॉजिट किया और नई करेंसीज को विड्रॉ करने के लिए डिमांड किया। तो ऐसे में क्या मनी सप्लाई इकोनॉमी की डिक्रीज हो गई? क्या बोलते हो आप लोग, मनी सप्लाई डिक्रीज हो गई? देखो प्रैक्टिकली सोचो, आंसर मत पढ़ो, मेरे साथ साथ सोचने की कोशिश करो। सोचो अगर आप इकोनॉमी के अंदर अपने पुराने नोट बैंक में देते हो तो क्या बदले में नोट, अ, बदले में लेते नहीं हो क्या? सर हाँ लेते हैं, नए नोट लेते हैं बदले में। तो ये बताओ इकोनॉमी में क्या कोई फर्क पड़ा? पुराने नोट गए बट उसके बदले में सेम वैल्यू के नए नोट आ गए, तो क्या, की फर्क पैंदा, समझ रहे हो ना? तो इकोनॉमी पर इसका कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ा। तो वही लिखा हुआ है आंसर में, the given statement is refutable, मतलब हम इसे रिफ्यूज करते हैं। Deposit of old currency by the people reduce the currency held by public and increase the net demand held by commercial bank by same amount. देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि जब आप ओल्ड करेंसी को डिपॉजिट करते हो तो इससे करेंसी जो पब्लिक के पास है वो कम हो जाती है, लेकिन सेम करेंसी की नए नोट आप दोबारा ले लेते हो तो इस वजह से so there will no change in the money supply, इस वजह से कोई भी मनी सप्लाई में चेंज नहीं आता इकोनॉमी के अंदर। However money supply will decrease permanently to extent of black money which does not re enter in the system. लेकिन अगर ब्लैक मनी की हम बात करेंगे तो ब्लैक मनी की वजह से मनी सप्लाई कम हो जाता है, क्योंकि ब्लैक मनी में लोग क्या करते हैं, उस पैसे को बैंक में ना रख के अपने घर में रखते हैं, और जब घर में रखते हैं तो उसकी अकाउंटिंग हो ही नहीं पाती, गवर्नमेंट को पता ही नहीं चलता वो हमारे नोट कहाँ चले गए। भाई दिमाग से सोचो, गवर्नमेंट ने दस हज़ार करोड़ के नोट प्रिंट किए तो मार्केट में दस हज़ार करोड़ के नोट होने चाहिए ना, पता चलता है मार्केट में सिर्फ साढ़े पाँच हज़ार करोड़ के नोट है, साढ़े चार हज़ार करोड़ के नोट कहाँ गए?
सब लोगों ने घर में रख लिए, तो उसकी कोई अकाउंटिंग ही नहीं है। तो ब्लैक मनी करने से, हाँ ये बात सच है, ब्लैक मनी करने से मनी सप्लाई कम हो जाती है, बट ओल्ड करेंसी को न्यू करेंसी में कन्वर्ट करने में मनी सप्लाई कर, अ, कम नहीं होती, वो बिल्कुल सेम रहती है। आई होप कि आपको ये केस स्टडी समझ आ गई होगी, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं, अब हमने अपने पास मनी चैप्टर कंप्लीट कर लिया, अब आते हैं बैंकिंग चैप्टर की ओर। तो बैंकिंग चैप्टर में सबसे पहली बात आती है कि कॉमर्शियल बैंक क्या होती है। दोस्तों एक बात बताऊं, आज की डेट में कॉमर्शियल बैंक एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर रही है, इसके बिना ही समझ लो इकॉनमी बर्बाद है। अगर बैंक एक दिन बंद हो जाए तो इकॉनमी बर्बाद है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले बात करते हैं मीनिंग ऑफ कॉमर्शियल बैंक। इसको समझाने के लिए ना ये देखो, ये आप पढ़ो, देखो एक इकॉनमी में सरप्लस सेक्टर है, लेफ्ट साइड देखो सरप्लस सेक्टर वो सेक्टर होता है जिसके पास पैसा अनाप शनाप होता है। ये क्या करता है, अपने पैसों को एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को दे देता है जिसे डिपॉजिट बोलते हैं, ठीक है। फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन उसी पैसे को उन लोगों को उधार देती है जिन लोगों के पास पैसों की कमी, जिसे हम डेफिसिट सेक्टर बोलते हैं। जैसे जिनको लोन की रिक्वायरमेंट होती है, सेम पैसा वो लोन के रूप में किसी और को दे देते हैं। तो बदले में क्या होता है, देखो डिपॉजिट के रूप में फाइनेंशियल बैंक कितना परसेंट देगी डिपॉजिटर को, दस परसेंट, लोन से कितना लेगी बारह परसेंट। तो दो परसेंट जो बैंक ने, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने यहाँ पर कमाया वो कहलाता है स्प्रेड। याद रखना बैंक की इनकम को स्प्रेड बोलते हैं और इसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को क्या बोलते हैं, बैंक बोलते हैं। यानी आपके दिमाग में इमेज बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए कि कॉमर्शियल बैंक एक ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो सरप्लस सेक्टर से पैसा उधार लेती है डिपॉजिट के रूप में और वही पैसा उधार दे देती है डेफिसिट सेक्टर को लोन के रूप में, और बदले में जो भी उसका बीच में मार्जिन वैल्यू होती है उसको बोलते हैं स्प्रेड। और ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को क्या बोला जाता है, बैंक बोला जाता है। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, बैंक एक ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो सरप्लस सेक्टर से उनका पैसा उधार लेती है डिपॉजिट के रूप में और सेम पैसा उधार देती है डेफिसिट सेक्टर को लोन के रूप में। इनके बीच का जो भी डिफरेंस अमाउंट होता है उसको स्प्रेड बोलते हैं, जो कि बैंक की इनकम होती है। और ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को क्या बोलते हैं, बैंक। और बैंक बोले तो कॉमर्शियल बैंक जो पब्लिक से डील कर रही है। बोलो समझ आया? चलो अब जरा नीचे डेफिनेशन पढ़ते हैं। Bank is a financial institution who takes money from the general public और surplus sector as a deposit and these money lends to deficit sector and withdraw money through cheques. बोलो ये चीज आपको समझ आई कॉमर्शियल बैंक क्या होती है। अब देखो ऊपर भी यही चीज लिखी हुई है, आप पढ़ के देखो। It is a financial institution who takes money from the general public as a deposit and these money giving to deficit sector as a loan and making investment with aim of earning profit and withdraw money through cheques. बोलो क्लियर हुई? ठीक है, चलिए कॉमर्शियल बैंक के बाद अब हम बात करते हैं कि हमारे यहाँ पर, ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए दिया है कि हमारे यहाँ पर कौन कौन सी कॉमर्शियल बैंक है उनके नाम, जैसे एसबीआई और एसबीआई के एसोसिएट्स हो गए, एसबीआई बैंक हो गई, बैंक, स्टेट बैंक ऑफ बीकानेर हो गई, मैसूर हो गई। दोस्तों बताऊं, कोरोना वायरस के बाद से ये जितने भी, अ, एसबीआई और उसके एसोसिएट्स हैं इनको जोड़कर एक ही बैंक बना दी गई, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, दूसरा हमारे पास कुछ नेशनलाइज्ड बैंक है, जैसे इलाहाबाद बैंक है, आंध्रा बैंक है, आंध्रा बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, bank of India, bank of Maharashtra, Canara bank, central bank of India, corporation bank, Dena bank, IDBI bank, Indian bank, Indian overseas bank, oriental bank of commerce, Punjab and Sind bank, Punjab national bank, syndicate bank, UCO bank, united bank of India और विजया बैंक। दोस्तों बता दूं, कोरोना वायरस के बाद हमारे यहाँ पर फाइनेंशियल कंडीशंस बहुत ज़्यादा वीक हो गई थी, जिसके चलते हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन।
श्रीमती निर्मला सीतारमन ने इन सभी बैंकों में से तीन तीन चार चार बैंक को मर्ज करके एक बैंक बना दिया। जैसे आप जानते हैं पंजाब नेशनल बैंक को ओरिएंटल बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया, sorry Oriental Bank of Commerce को पंजाब नेशनल बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया। तो ऐसी कई सारी बैंक है। अब हमारे पास अब इतनी सारी बैंक नहीं बची है, अब चुनिंदा सिर्फ हमारे पास टोटल बारह नेशनलाइज बैंकें बची हैं, ठीक है। ये सब हटा के कंबाइंड कर देगी, जिसे बोलते हैं ना मर्जर, वो कर देगी। फॉरेन बैंक की बात करें, हमारे पास स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, जेपी मॉर्गन, चेनली बैंक है, डीबीएस बैंक है, सिटी बैंक को तो आप अच्छे से जानते हो, ये फॉरेन बैंक है, कैलियन बैंक है, बैंक ऑफ सीलोन है, अमेरिकन एक्सप्रेस बैंकिंग है, एबीएन एमरन बैंक है, अब, Abu Dhabi commercial bank, AB bank, bank international of Indonesia, bank of Tokyo, Oman international bank, Sindhian bank. और हमारे पास कुछ अदर बैंक्स प्राइवेट सेक्टर में, जैसे आपके एक्सिस बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया और बैंक ऑफ राजस्थान हो गए। दोस्तों आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि हमारे यहाँ पर पब्लिक सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है और प्राइवेट सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक इस टाइम जो चल रही है वो है HDFC, housing development finance and corporation bank, ठीक है। चलिए ये नॉलेज की बातें थी। अब बात करते हैं कॉमर्शियल बैंक। हमारी बैकबोन होती है इकॉनमी की। क्यों बैकबोन होती है? क्योंकि भाई अगर कॉमर्शियल बैंक नहीं होगी तो बड़ी-बड़ी जो, अ, कंपनियां हैं उनको लोन असिस्ट कैसे की जाएगी। जो ट्रांजेक्शन आप एटीएम के थ्रू, पेटीएम के थ्रू या मनी ट्रांसफर, यूपीआई ट्रांसफर ये सब कर रहे हो, ये सब किसकी वजह से ऊपर है? बैंकिंग चैनल की वजह से ऊपर है। तो बैंकिंग चैनल हमारी इकॉनमी का एक बहुत ही बड़ा क्या है, बैंक, अ, बैकबोन है। देखो लिखा है it can be, uh, very well assume that household sector save a part of income which is available to the production sector for the further investment. Bank क्या काम करती है कि जो सरप्लस सेक्टर होती है उससे पैसा लेकर उस सेक्टर को पैसा देती है जिसको उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, जिससे पैसों से पैसा बनता है, इकोनॉमी के अंदर ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बनता रहता है। Number two, commercial bank act as a financial intermediaries who aim function with collective saving from the household sector and lend to the productive sector. साफ साफ लिखा हुआ कॉमर्शियल बैंक एक ऐसी फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज है जो हाउस होल्ड सेक्टर से पैसा लेती है और उससे प्रोडक्टिव सेक्टर को पैसा उधार देकर काम चलाती है। Number three, the rate of interest at which bank commercial bank accept deposit is not, uh, is known as borrowing rate. दोस्तों जिसमें हम अपने बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हैं तो हम जो इंटरेस्ट, हमें जो इंटरेस्ट मिलता है ना वो हमारे लिए तो सोर्स ऑफ इनकम है, लेकिन सेम चीज़ जो बैंक हमें इंटरेस्ट दे रही है उसको कहते हैं बोरोइंग रेट। यानी बैंक के लिए एक तरह से क्या है, बैंक ने आपसे पैसा उधार लिया, बदले में जो रेट दे रही है उसे बोलते हैं बोरोइंग रेट। फिर वही पैसा जब बैंक किसी इन्वेस्टर को दे देती है तो उससे जब पैसा चार्ज करती है, इंटरेस्ट चार्ज करती है, उसे बोलते हैं लेंडिंग रेट, ठीक है। और यही जो बोरोइंग रेट और लेंडिंग रेट का डिफरेंस होता है इसको क्या बोलते हैं, प्रॉफिट। प्रॉफिट को हम बैंकिंग लैंग्वेज में बोलते हैं स्प्रेड। क्या बोलते हैं, स्प्रेड। हो सकता है आपसे कभी एमसीक्यू में पूछ लिया जाए कि, अ, जो कमर्शियल बैंक होती है उसके जो प्रॉफिट को हम क्या बोलते हैं, तो याद रखना स्प्रेड, ब्रेड नहीं स्प्रेड, ठीक है। तो वही लिखा है spread is equal to lending rate is equal to borrowing, uh, lending minus borrowing, ठीक है। चलो बात करते हैं कॉमर्शियल बैंक के क्या क्या फंक्शन होता है। सबसे पहला प्राइमरी फंक्शन और दूसरा सेकेंडरी फंक्शन। प्राइमरी फंक्शन वो फंक्शन होता है जो बच्चे बच्चे को पता होता है, एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट की। बैंक सबसे पहली बात क्या करती है, आपके पैसों को एज अ डिपॉजिट के रूप में रखती है। अब डिपॉजिट कई अकाउंट में होता है, आपका सेविंग अकाउंट में होता है, करंट अकाउंट में होता है, रिकरिंग अकाउंट में होता है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट में होता है।
सेविंग अकाउंट में कुछ लिमिट्स होती हैं, जैसे आप फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ तक का पैसा विड्रॉल और डिपॉजिट कर सकते हो in a one day. Current account में ऐसी कोई लिमिट नहीं होती कि अनलिमिटेड पैसा विड्रॉ कर सकते हो, अनलिमिटेड पैसा डिपॉजिट कर सकते हो। फिक्स डिपॉजिट में आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको कुछ समय के लिए वो पैसा डिपॉजिट करना पड़ता है, जिसके बीच में आप वो पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते हो। एक और होता है रिकरिंग डिपॉजिट। रिकरिंग डिपॉजिट में क्या होता है कि आपको हर महीने अपनी लिमिट एक सेट कर लेनी है और उस लिमिट के अंदर आपको पैसा डिपॉजिट हर महीने करना ही पड़ता है, उसे बोलते हैं रिकरिंग डिपॉजिट। फिर दूसरा काम होता है बैंक का एडवांसिंग लोन, लोन देने का काम। कैश क्रेडिट मतलब कैश में पैसा उधार देना। डिमांड लोन का मतलब होता है जैसा आप डिमांड करोगे उस हिसाब से आपको लोन प्रोवाइड करना। शॉर्ट टर्म लोन होता है जो जनरली एक से पाँच साल के लिए प्रोवाइड कराया जाता है। थर्ड होता है credit creation. दोस्तों credit creation मैं आपको लास्ट में बताऊंगा क्या होता है। तो अभी हमने क्या पढ़ा, अभी हमने पढ़ा कॉमर्शियल बैंक की कौन कौन से फंक्शन होता है। तो प्राइमरी फंक्शन में एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट होता है, एडवांसिंग लोन होता है और आपका credit creation होता है। credit creation क्या होता है मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। बात करते हैं सेकेंडरी फंक्शन की। सेकेंडरी फंक्शन में होता है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। दोस्तों ओवर का मतलब होता है ज़्यादा, ड्राफ्ट मतलब होता है निकालना, फैसिलिटी मतलब सुविधा, ज़्यादा निकालने की सुविधा देना। जैसे बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, कहते हैं कि ऐसा है देखो हमारे अकाउंट में कभी कभी दो तीन लाख होते हैं, लेकिन हमें शॉपिंग ज़्यादा की करनी होती है, रॉ मटेरियल ज़्यादा खरीदना होता है, तो आप हमें ज़्यादा अमाउंट विड्रॉ करने दिया करो। लेट सपोज मेरे मेरे बैंक अकाउंट में डेढ़ लाख रुपए है और मैं एक लाख अस्सी हज़ार की शॉपिंग करना चाहता हूँ, is it possible? The answer is no. But अगर मैंने बैंक से ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी ले रखी है तो यस बैंक मुझे थोड़े टाइम के लिए तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा विड्रॉ करने की अनुमति दे देगा और इसी फैसिलिटी को बोलते हैं overdraft facility. Number five, discounting of bills of exchange. ये अपने अकाउंट्स में ही पढ़ा होगा कि जब बिजनेसमैन आपस में डील करते हैं तो वो बिल्स बना के देते हैं, ठीक है, और उन बिल्स को आप डिस्काउंट करवा के, आप बैंक से डिस्काउंट करा के पैसा ले सकते हैं, लेकिन बैंक बदले में उससे कुछ चार्जेस लेता है। नंबर सिक्स है agency function, transfer of funds. जैसे आज के डेट में तो आप क्या करते हैं, यूपीआई ट्रांसफर कर लेते हैं, लेकिन पहले जब होता था ना तो बैंक में जाना पड़ता था, बैंक में बाकायदा फॉर्म भरना पड़ता था, तब दूसरे के अकाउंट में पैसे आते थे। तो बैंक क्या करता है, फंड्स को ट्रांसफर करने का भी काम करता है। Collection of items, collection of item का मतलब है जैसे मान लो आपकी कई सोर्स ऑफ इनकम है, आपको नहीं याद रहता कहाँ कहाँ से पैसा आना है, तो आप बैंक को बता दो, बैंक वो पैसा कलेक्ट करके आपके अकाउंट में डिपॉजिट कर देगा। तो कलेक्शन ऑफ आइटम का भी काम करता है। पेमेंट ऑफ आइटम, जैसे आपके पास कई सारे बिल होते हैं, आपने कहा कि गैस का बिल है, बिजली का बिल है, आपके पानी का बिल है, ऐसे कई सारे बिल होते हैं, इंटरनेट, टेलीफोन, तो आपको नहीं याद रहता कब पेमेंट करनी है। आप ये काम बैंक को भी दे सकते हो और बैंक को कह सकते हो मेरे बिहाफ पे तो मेरे अकाउंट से पैसे सही टाइम पर काटते रहना और इनको पेमेंट करते रहना, तो बैंक ये भी काम करती है। Purchase sale of forex, foreign exchange को खरीदने और बेचने का भी काम बैंक करती है। Purchase and sale of securities, share, debenture, bonds वगैरह को खरीदने और बेचने का भी काम बैंक करती है। इनकम टैक्स कंसल्टेंसी, कल को अगर आपको अपनी I T R यानी इनकम टैक्स रिटर्न भरवानी है या जी एस टी के रिटर्न भरवानी है, वो भी काम बैंक करती है। नंबर सेकेंड लास्ट है ट्रस्टी एंड एग्जीक्यूटर। कल को अगर आपको एग्जीक्यूटर डीड या डीड बनवानी है, विल यानी वसीयत बनवानी है, उसके लिए भी बैंक आपकी हेल्प करता है। Letter of reference, letter of reference का मतलब है कि अगर आपको फर्दर कहीं किसी और जगह पर लोन लेना है तो उसके लिए एक लेटर ड्राफ्ट करके भी बैंक आपको देती है।
इसके बाद बैंक के कुछ जनरल यूटिलिटी फंक्शन है, जैसे लॉकर फैसिलिटी। लॉकर फैसिलिटी में बैंक क्या करती है, आपको लॉकर प्रोवाइड कराती है जिसमें आप अपनी कीमती जेवर, जेवरात, अपने डॉक्यूमेंट्स, कोई भी सामान आप रख सकते हो, लेकिन गैर सामान वैसा नहीं कि आप अपनी बंदूक रख रहे हो कि फोर्टी सेवन रख रहे हो, वो चीज़ें नहीं। बैंक आपको लॉकर, लॉकर फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है जिसके अगेंस्ट वो आपसे रेंट चार्जेस लेती है। ट्रैवलर चेक होता है जो अब नहीं चलते बट पहले चला करते थे ट्रैवलर चेक, कि जब हम घूमने के लिए आते तो कैश रखना हमें पसंद नहीं था बिकॉज चोरी चपाटी हो जाती इस वजह से, तो ट्रैवलर चेक भी इशू बैंक किया करती थी। लेटर ऑफ क्रेडिट इशू करती है, अंडर राइटिंग ऑफ शेयर्स करती, सिक्योरिटीज़ करती है कि कल को अगर तुम्हारे शेयर्स पब्लिक ने नहीं खरीदे और अनसब्सक्राइब हो गए कुछ शेयर या अंडर सब्सक्राइब हो गए तो उस केस में बैंक वो शेयर आपके सब्सक्राइब कर लेगी, जिसे बोलते हैं अंडर राइटिंग ऑफ सिक्योरिटीज़। फिर एक कलेक्शन ऑफ स्टेटिस्टिक्स, ये क्या करती है, आपका पूरा डेटा मेंटेन करके रखती है। जैसे आप जानते हैं बैंक से लोन लेने के लिए आते हैं तो ये हमारे पैन कार्ड नंबर लेकर पूरा हमारा सिविल स्कोर खड़ा कर देते हैं और कहते हैं आठ सौ में से नौ सौ में से आपके इतने पॉइंट्स है, यानी पूरा स्टैटिकल डेटा इनके पास होता है। अदर फंक्शन में जैसे आपको ऑटोमेटिक टेलर मशीन जो होता है आपको एटीएम की फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है, डेबिट और क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है, आपको न्यू न्यू स्कीम से अवगत कराती है, इंश्योरेंस प्रीमियम वगैरह से। इसके बाद आधार update हो गया, पेंशन वगैरह हो गया, म्यूचुअल फंड हो गया, ये सारे काम क्या करवाती है, बैंक करवाती है। तो अभी हमने क्या पढ़ा कि कॉमर्शियल बैंक के क्या क्या फंक्शंस होते हैं। दोस्तों फंक्शन पढ़ लेना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी होता है बिकॉज इससे ना हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं कॉमर्शियल बैंक के रिगार्डिंग और हमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इसके बाद आप बात करते हैं हमारे यहाँ पर कौन कौन से टाइप की कॉमर्शियल बैंक्स हैं। तो बता दूं शेड्यूल्ड बैंक और नॉन शेड्यूल्ड बैंक। अच्छा सुनो मेरी बात को, पहले एक बात ध्यान, ध्यान रखो कि हमारे बैंक में हमारे पास एक एक्ट है, वो है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1947। याद रखना बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है जो बैंक को रेगुलेट करता है। और हमारा जो आ, सारे कॉमर्शियल बैंकों का बाप है वो कौन है, आरबीआई। और एक आरबीआई का भी एक्ट है, आरबीआई एक्ट 1934। तो याद रखना बैंकों में हमारे दो एक्ट चलते हैं, एक तो हमारा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट चलता है और एक आरबीआई एक्ट चलता है, दो दो एक्ट चलते हैं। तो आरबीआई एक्ट जब बनाया जा रहा था तो उसमें जो सेकेंड शेड्यूल है उस सेकेंड शेड्यूल में कुछ बैंकों के नाम लिख दिए गए और जिन बैंकों के नाम लिख दिए गए उनको हम नाम देते हैं शेड्यूल्ड बैंक, और जिन बैंकों के नाम नहीं लिखे गए उस second schedule of RBI act में तो उनको बोलते हैं नॉन शेड्यूल्ड बैंक के। ठीक है, तो शेड्यूल्ड बैंक में कौन कौन सी बैंक आती है आपकी, जैसे प्राइवेट बैंक आपकी आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, आईडीबीआई, देना बैंक, लेना बैंक, ये सब आपकी प्राइवेट बैंक हो गए। इसके बाद पब्लिक बैंक आती हैं, पब्लिक बैंक में एसबीआई और उसके एसोसिएट, एसोसिएट्स आते हैं, जैसे आपके एसबीआई बैंक ऑफ मैसूर आ गया, एसबीआई ऑफ इंदौर आ गया, स्टेट बैंक ऑफ पटियाला आ गया, बट अब तो सारी जोड़कर एक बना दी गई हैं। फिर आपके अदर नेशनलाइज्ड बैंक आती हैं, जैसे आपका ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स है, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, यूको बैंक हो गया, केनरा बैंक हो गया, इलाहाबाद बैंक हो गया, ये सारे आपके अदर नेशनलाइज्ड बैंक हो गए। फॉरेन बैंक्स आती हैं जैसे अमेरिकन एक्सप्रेस हो गया, स्टैंडर्ड चार्टर हो गया, सिटी बैंक हो गया, ये सारे। तो आपने क्या देखा अभी तक, अभी आपने ये देखा कि कॉमर्शियल बैंक के क्या टाइप्स होते हैं, एक शेड्यूल्ड बैंक होती है, एक नॉन शेड्यूल्ड बैंक होती है। शेड्यूल्ड बैंक वो होती है जो आरबीआई एक्ट के 1934 के सेकंड शेड्यूल में गिवन होती है, जैसे आपका प्राइवेट, पब्लिक और फॉरेन बैंक्स हो गई।
कॉमर्शियल बैंक का हमारी इकोनॉमी में क्या रोल है, ध्यान से सुनो। सबसे पहला acceleration the rate of capital formation. Capital पैसों से पैसा बनाने का जो सबसे बड़ा काम होता है वो किसका होता है, कॉमर्शियल बैंक का होता है। Number two provision of finance and credit, ये जरूरत पड़ने पर आपको पैसा प्रोवाइड करवाता है। नंबर थ्री डेवलपमेंट एंटरप्रेन्योरशिप, अब पैसा व्यापारी को तो पैसे की ज़रूरत होती है तो ये व्यापारियों को डेवलप करने में बहुत काम आता है। Number four promoting balance regional development, economy के अंदर कब किसकी डेवलपमेंट किस तरीके से करनी है वो सारी की सारी चीज़ें कौन जानता है, आपका कॉमर्शियल बैंक जानता है। Number five help to consumer, ये कंज्यूमर्स की क्या करता है, हेल्प करता है। इसके बाद आपका म्यूचुअल फंड। दोस्तों म्यूचुअल फंड का मतलब मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ। म्यूचुअल फंड का मतलब होता है कि जब आ, जैसे बैंक क्या करती है, बैंक के पास बहुत बड़े प्रोफेशनल्स होते हैं, जैसे सीए की टीम बैठती है, सीएफपी वगैरह सीएफए लोग बैठते हैं जो ये कोर्स करके आते हैं। तो क्या होता है, इनके पास दिमाग होता है। अब कोई कंज्यूमर आके बोलता है कि भाई देखो मैं तुम्हारा कस्टमर हूँ बैंक का, मेरे पास पाँच करोड़ रुपए, लेकिन ये नहीं समझ आ रहा इसे कहाँ इन्वेस्ट करें कि पैसा अच्छा खासा मिल जाए। तो बैंक कहती है ठीक है आपका एक एग्रीमेंट बना देते हैं, आपका पैसा और हमारा दिमाग, हम मिलकर कुछ ऐसा फंड बनाएंगे जिससे पैसों से पैसा बने, जितना रेट आना है उसका चालीस परसेंट हमारा, साठ परसेंट तुम्हारा। तो इस पूरे फंड को हम बोलते हैं म्यूचुअल फंड। समझ आए, ये काम कॉमर्शियल बैंक करती है। अब आपको मैंने याद है अभी ऊपर फंक्शन में ऊपर बताया था मैंने आपको कि आ, एक मिनट रुको मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हमने पढ़ा था कि एक मिनट एक मिनट यहाँ निकल गया, फंक्शंस पढ़े थे अभी हमने, ये देखो ये वाला function of commercial bank, इसमें ये देख रहे हो आप credit creation थर्ड पॉइंट पे था और आपको बताया था ना थर्ड पॉइंट मैं अभी आपको बताऊंगा। तो अब हम थर्ड पॉइंट पढ़ रहे हैं, credit creation क्या होता है। ये देखो credit creation या फिर कह लो money creation. देखो पहले मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। जैसे मान के चलो मैंने आ, अपने पास एक लाख रुपए है और एक लाख रुपए मैंने अपनी बैंक में डिपॉजिट किए, तो बैंक क्या करता है ना, बैंक अपने एक्सपीरियंस से देखता है कि भाई कोई भी कस्टमर पैसा डिपॉजिट करता है तो एकदम से निकाल नहीं लेता, ठीक है, और सारे कस्टमर निकाल लें ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सौ के सौ कस्टमर एक बारी में निकालने आ जाए, तो ऐसा नहीं होता। तो बैंक क्या करती है उसमें से ना कुछ परसेंटेज पार्ट अपने पास बचा लेती है, ठीक है, और बचा हुआ पार्ट वो लोन के रूप में फर्दर किसी और को दे देती है। तो जो वो परसेंटेज अपने पास बचाती है उसको बोलते हैं S L R, statutory liquidity ratio, ठीक है। वैसे इसको एल आर आर भी कहा जाता है, बट मैं अभी आपको आगे बताऊंगा क्या होता है। तो क्या होगा कि हर कॉमर्शियल बैंक, और ये रियलिटी में ऐसा किया भी जाता है कि हर कॉमर्शियल बैंक टोटल डिपॉजिट का एक सर्टेन अमाउंट अपने पास बचा लेती है, बचा हुआ अमाउंट लोन के रूप में दे देती है। अब मान लो जैसे मैंने एक लाख रुपए बैंक में डिपॉजिट करा है, जिसमें से बैंक ने दस परसेंट बचाकर, लेट सपोज दस परसेंट, दस हज़ार रुपये बचा के नब्बे हज़ार रुपये किसी मिस्टर बी को लोन के रूप में दे दिया। अब मिस्टर बी के अकाउंट में आए, उसके भी बैंक ने क्या किया, उसका दस परसेंट नौ हज़ार बचा के एटी वन थाउजेंड का लोन फर्दर किसी और को दे दिया। तो ये प्रोसेस चलती ही रहती है जब तक ये अमाउंट जीरो ना हो जाए। तो इकोनॉमी में एक लाख रुपए से देखा जाए तो दस लाख रुपए बना दिए गए, and this is called credit creation. पैसों से पैसा बनाना, वो भी उधार के पैसों से। बैंक का अपना पैसा नहीं है तो कस्टमर का पैसा है जो एक तरह से बैंक ने उधार लिया हुआ है थोड़े टाइम के लिए। तो वही लिखा हुआ है। अब जरा डेफिनेशन पढ़ो।
Credit creation is the process of money creation. Commercial bank are able to create credit with the far excess of initial deposit. क्या होता है कि जितना इनिशियल डिपॉजिट होता है उससे कहीं ज़्यादा बैंक क्या कर देती है, लोन प्रोवाइड करवा देती है, और इसी क्रिएशन को बोलते हैं credit creation. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पर्सन ने एक हज़ार रुपये डिपॉजिट किए, कॉमर्शियल बैंक ने उसको पाँच जनों में बांट के पाँच हज़ार रुपये बना दिया, और इसी को बोलते हैं money creation या फिर credit creation. बट ये बात याद रखना, कुछ हमारी बेसिक एजम्पशंस होती हैं इसको करने के लिए। सबसे पहला, the entire commercial bank is treated as a single unit. मान लो मैंने अपना अकाउंट किसी में खुलवाया, दूसरे बंदे ने किसी में खुलवाया, तो ऐसा नहीं माना है कि बैंक के अलग अलग हैं, ये माना जाता है कि बैंक के नाम से अलग है, बट है तो वो एंटायर यूनिट में एक ही बैंक जिसे हम कॉमर्शियल बैंक बोलते हैं। Number two, all receipt and payment routed through bank. कोई भी काम कैश में नहीं होगा, सारा काम बैंकिंग चैनल से होगा। ये दो एजम्पशन हमेशा याद रखना। पहली क्या कि सारी की सारी कॉमर्शियल बैंक को एक सिंगल यूनिट मानेंगे, और दूसरा कि जो भी रिसीट और पेमेंट होगी वो सब किसके थ्रू होगी, बैंकिंग चैनल के थ्रू होगी। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें एल आर आर की, लीगल रिजर्व रेशियो क्या होता है। देखो सीधा बताऊँ कि जितना टोटल डिपॉजिट आता है उसका एक सर्टेन अमाउंट आरबीआई ने डिसाइड किया हुआ है कि बैंक को अलग करके रखना पड़ेगा। जितना पार्ट वो रिजर्व के रूप में रखता है उसको बोलते हैं लीगल रिजर्व रेशियो। अब एल आर आर के भी दो पार्ट होते हैं, SLR और CRR. जो पार्ट कॉमर्शियल बैंक अपने पास लिक्विड एसेट्स के रूप में रखती है उसको SLR बोलते हैं, और जो पार्ट वो आरबीआई में अपना रिजर्व मेंटेन करने के लिए करती है उसको बोलते हैं CRR. यानी हम बोल सकते हैं L R R is equal to S L R plus C R R. पढ़ो जरा। It is a legal compulsory for the commercial bank to keep a certain minimum fraction amount to their deposit as a reserve which is called legal reserve ratio. अच्छा देखो यहाँ पर शेड्यूल देखो, फर्स्ट राउंड में देखो हमने एक हज़ार रुपये डिपॉजिट किए, मान के चलो एल एल आर है बीस परसेंट, तो बैंक ने क्या किया दो सौ रुपये अलग कर दिए और आठ सौ रुपये लोन के रूप में दे दिए। अब जो आठ सौ रुपये लोन के रूप में दिए, हम मान के चलेंगे ऊपर एजम्पशन मानी थी कि किसके चैनल के थ्रू हो रहा है, बैंकिंग चैनल, तो सेकंड राउंड में ये आठ सौ रुपये फिर से डिपॉजिट हो गए, फिर आठ सौ का बीस परसेंट एक सौ साठ रुपये बैंक ने अलग कर दिए, बचे छः सौ चालीस रुपये लोन के रूप में दे दिए, फिर वो छः सौ चालीस राउंड थ्री में आ गए डिपॉजिट के रूप में, छः सौ चालीस का बीस परसेंट एक सौ अट्ठाईस रुपये बैंक ने अपने पास रखे, फिर बचे हुए पार्ट का पाँच सौ बारह रुपये का क्या दे दिया, लोन दे दिया। ये प्रक्रिया चलती रहेगी जब तक डिपॉजिट हज़ार आठ सौ छः सौ चालीस से जीरो ना हो जाए। अब बात उठती है डिपॉजिट कितना होगा, तो इसमें एक कॉन्सेप्ट आता है मनी मल्टीप्लायर का। इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन में एल आर आर। अब हमारे इस एग्जांपल में देखो आप एल आर आर कितना है टेन परसेंट, तो वन अपॉन में ten, twenty percent, sorry twenty percent है तो फाइव टाइम्स आए, यानी अगर हम एक रुपये डिपॉजिट कराते हैं तो बैंक उसे पाँच गुना ज़्यादा पैसा बना देती है। और देखो हमने डिपॉजिट, इनिशियल डिपॉजिट कितना किया था एक हज़ार, तो एक हज़ार इंटू पाँच करेंगे तो बैंक कितना डिपॉजिट बना देगा इसका पाँच हज़ार बना देगा। इसीलिए देखो मैंने डिपॉजिट का टोटल कितना लिखा है पाँच हज़ार, कि बैंक इस एक हज़ार को कितना बना देगा फाइव थाउजेंड रुपीज़ बना देगा। And this process is called, बोलो बोलो money creation, जिसको क्या बोलते हैं credit creation. बोलो समझ आया आपको? अब ये मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, आप इसको आराम से देख सकते हैं, ठीक है।
ये भी हमने फॉर्मूला पढ़ा, वन अपॉन में एल आर आर हमारे एग्जाम्पल में बीस परसेंट था, तो ये है। तो कंक्लूजन क्या निकल के आया, कंक्लूजन देखो, commercial bank lends money mainly to investor, the rise in investment in the economy leads to rise in national income through credit creation. क्या होता है कि इकोनॉमी के अंदर पैसा ज़्यादा सर्कुलेट करने के लिए बैंक ये काम करती हैं, जिसको हम credit creation बोलते हैं, और इससे हमारी इकोनॉमी की जो नेशनल इनकम है वो बढ़ जाती है। बोलो क्लियर हुआ? अब इसके बाद करते हैं सेंट्रल बैंक की। अब सारी बात हमें किसकी करनी है, सेंट्रल बैंक। अब हम कॉमर्शियल बैंक के बारे में सीख चुके हैं। देखो अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने सबसे पहले मनी के बारे में पढ़ा, फिर मनी से पहले बार्टर सिस्टम चलता था उसके बारे में पढ़ा, फिर उसकी लिमिटेशंस के बारे में पढ़ा, वहाँ मनी का चैप्टर खत्म हो गया, मनी सप्लाई का पढ़ा। फिर हमने बैंक्स में बैंक के बारे में पढ़ा, बैंक में भी कॉमर्शियल बैंक के बारे में पढ़ा, उसके फंक्शन पढ़े, उसके टाइप्स पढ़े। अब जो हम पढ़ रहे हैं वो है सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक सभी बैंकों का बाप होता है, जिसको बोलते हैं क्या, RBI, reserve bank of India. Her country की अपनी एक सेंट्रल बैंक होती है और हमारी सेंट्रल बैंक का नाम क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो वही लिखा है सेंट्रल बैंक क्या है, it is a apex body that control, operate, regulate and direct the entire banking and monetary structure of the country. ये पूरी स्ट्रक्चर को क्या करता है, कंट्रोल करता है। अब देखो जनरल पब्लिक को अगर पैसों की ज़रूरत है, ठीक है, आम जनता को अगर पैसों की ज़रूरत है, वो कहाँ भागेगा, कॉमर्शियल बैंक की तरफ भागेगा। लेकिन अगर कल को कॉमर्शियल बैंक को पैसों की ज़रूरत है तो वो किसके पास भागेगा, अपने पापा के पास। और उसके पापा का नाम क्या है, सेंट्रल बैंक। और हमारे यहाँ के पापा सेंट्रल बैंक का क्या नाम है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, ये एक एपेक्स और लार्ज बैंकिंग चैनल है। इसका क्या काम होता है, इसका काम होता है कंट्रोल करना, ऑपरेट करना, रेगुलेट करना, डायरेक्ट करना, किसको, पूरे बैंकिंग सिस्टम को। और इसको क्या बोलते हैं, सेंट्रल बैंक बोलते हैं। और हमारी सेंट्रल बैंक का नाम क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये क्या है, it occupy top most position in the monetary and banking system of the country. ठीक है, और आरबीआई को स्टैब्लिश किया गया था एक अप्रैल 1935 में, और एक्ट कब बना था, आरबीआई एक्ट 1934 में बना था। बोलो ये चीज़ क्लियर हुई? यस सर, बिल्कुल क्लियर हुई। अब इसके बाद क्या है, functions of central bank. Central bank के क्या क्या फंक्शन होता है। सबसे पहला central bank currency authority, currency को प्रिंट करने का काम, ये जो मोनोपोली पावर है किसको दी गई है, आरबीआई को दी गई है। दोस्तों आपको एक बात बताऊं कि आ, हमारे यहाँ पर एक रुपये का जो नोट होता है या जो सिक्का होता है वो आरबीआई नहीं छापती है, वो मिनिस्ट्री ऑफ अरे यार क्या था, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस छापती है। क्योंकि एक हमारा एक्ट है क्वाइनीज एक्ट, तो क्वाइनीज एक्ट में साफ साफ लिखा हुआ कि एक रुपए का नोट आरबीआई नहीं छाप सकती, वो सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ही छाप सकती है। इसीलिए जो दो रुपए के सिक्के वगैरह ये सब होते हैं, ये कौन बनाता है जानते हो, ये सब आरबीआई बनाती है, बट एक रुपये का सिक्का या नोट आरबीआई नहीं बनाती है। क्लियर हुआ? ठीक है। और इसकी मोनोपोली पावर अकेले किसके पास है, आरबीआई के पास है नोट को प्रिंट करने की। Number two, bankers of the government. ये जैसे हम अपना खाता कॉमर्शियल बैंक में खुलवाते हैं, इसी तरह गवर्नमेंट भी अपने खाते किस में खुलवाती है, आरबीआई में खुलवाती है। देखते हो आप जब कभी कोई डिजास्टर आती है तो एकदम से बोलते हैं प्रधानमंत्री फंड से इतना इतना पैसा मुआवजा के रूप में सबको मिलेगा, तो वो उनका अकाउंट कहाँ खुलता होगा बताओ?
क्या प्रधानमंत्री अपना अकाउंट एसबीआई में उनमें खुलवाए? नहीं, उनका आरबीआई में होता है। उनके नाम से नहीं खुलता, उनके पद के नाम से खुलवाया जाता है अकाउंट, इसीलिए बैंकर्स ऑफ द गवर्नमेंट होता है। Number three, banker bank and supervisor. ये सभी बैंकों को सुपरवाइज करता है, उनको देखता है, निरीक्षण करता है कौन सी बैंक सही काम करी नहीं करी। जैसे आपने हर्षद मेहता वाला स्कैम देखा होगा, तो उस स्कैम के अंदर क्या था कि आरबीआई ने क्या किया थे, कंट्रोलर्स लगाए हुए थे, तब जाके एसबीआई का वो 500 करोड़ का फ्रॉड पकड़ा गया। फिर पता चला भाई वो फ्रॉड 500 करोड़ का नहीं बल्कि 2000-3000 करोड़ का है, और उसी टाइम इस स्कैम नाम को जन्म दिया गया था। तो हर्षद मेहता ने भी स्कैम किया था, बाद में उसे आरबीआई ने पकड़ा। इसके बाद है controller of money supply and credit, most important point है, ये हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे कि आरबीआई जो होता है वो कंट्रोलर होता है कि इकोनॉमी में कितना पैसा सर्कुलेट करना है और कितना नहीं करना। अब आपके मन में तो क्वेश्चन आता होगा कि जब आरबीआई के पास नोट छापने की मशीन है तो क्यों नहीं इतने सारे नोट छाप देती, गरीबी खत्म हो जाए। लेकिन दोस्तों याद रखना उससे इकोनॉमी के अंदर डिसबैलेंस आ जाता है, इसलिए हमें हर चीज़ को यानी आरबीआई हर चीज़ को देखकर चलती है कि कितने नोट प्रिंट करने ज़रूरी है और कितने नहीं। इसके बाद है custodian of foreign exchange reserve. कल को कोई भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात होगी तो वो रखने का सिर्फ और सिर्फ अधिकार किसको है, आरबीआई को है। बैंक की यानी कॉमर्शियल बैंक भी रख सकती है, बट मेन अधिकार किसको दिया गया, आरबीआई को दिया गया। दोस्तों आप जानते हो कि हम 2000 डॉलर से ज़्यादा पैसे अगर रखते हैं तो ये कानूनन अपराध है, बट सेंट्रल बैंक के ऊपर ऐसा कुछ भी लागू नहीं होता है। यही तो कोई इसकी एक्सप्लेनेशन है। करेंसी अथॉरिटी में साफ साफ लिखा एक रुपये के नोट को छोड़ के बाकी सारे नोट छापने का राइट किसका है, आरबीआई का है। इसकी क्या एडवांटेज है कि यूनिफॉर्मिटी रहती है नोट्स में, पब्लिक का फेथ बना रहता है, ये सब आप खुद पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद bankers of the government, RBI क्या होता है, जैसे हमारा बैंक उसमें होता है कॉमर्शियल बैंक में, वैसे कॉमर्शियल बैंक का अपना अकाउंट किसमें होता है, आरबीआई में, और गवर्नमेंट का भी अपना अकाउंट किसमें होता है, आरबीआई में होता है। इसके बाद क्या है, बैंकर्स एंड सुपरवाइजर होते हैं, कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व होता है, लेंडिंग ऑफ लास्ट रिजॉर्ट होता है। मतलब कि ये है कि भाई देखो ऐसा है कि बैंक जो होते हैं वो सारे का सारा कैश रिजर्व अपने पास रखते हैं, जितने भी फॉरेन करेंसी का रिजर्व है अपने पास रखते हैं, डॉलर यूरो पाउंड सब उनके पास रहता है। लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट होता है, कल को कोई भी दिक्कत हो जाए तो आखिरी और अंतिम सहारा कौन होता है, सेंट्रल बैंक होता है। क्लियरिंग हाउस का फंक्शन ये रोल प्ले करती है। आप जानते हो ना चेक तीन दिन में क्लियर होकर आती है, तो तीन दिन कहाँ जाती है, वो क्लियरिंग हाउस में जाने में लग जाते हैं। कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व है, जैसे CRR वगैरह या कॉमर्शियल बैंक अपना CRR मेंटेन कहाँ करती है, सेंट्रल बैंक के पास करती है। लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है, आखिरी और अंतिम सहारा है, क्लियरिंग हाउस का फंक्शन करती है। Controller of money supply and credit, economy के अंदर कितना मनी सर्कुलेट करना है कितना नहीं करना है, ये कौन डिसाइड करता है, आरबीआई डिसाइड करती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमारे पास ना कुछ ये चीज़ें हैं, जैसे repo rate वगैरह चीज़ें दे रखी हैं और हमारे पास bank rate दे रखा है। चलो मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ, वैसे तो हम इसको अगले चैप्टर में ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। देखो ये कुछ बेसिक टर्म्स हैं, आप ध्यान से पढ़ लो। repo rate क्या होता है, जब कॉमर्शियल बैंक को पैसों की ज़रूरत पड़ती है वो भी शॉर्ट टर्म के लिए, तो वो सेंट्रल बैंक को बोलती है भाई मुझे कुछ टाइम के लिए पैसा उधार दे दो, तो सेंट्रल बैंक बोलती है कि मैं तुमसे इंटरेस्ट चार्ज करूँगी, तो उस शॉर्ट टर्म के लिए जो इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है उसको बोलते हैं repo rate, ठीक है। तो अगर कल को हमें बोरिंग्स को डिस्करेज करना है तो हम repo rate को क्या कर देते हैं जानते हो, बढ़ा देते हैं, और जब हमें बोरिंग को इनकरेज करना होता है तो repo rate को कम कर देते हैं।
इसके बाद हमारे पास है bank rate. Bank rate क्या होता है कि जब कॉमर्शियल बैंक को लॉन्ग टर्म के लिए पैसों की ज़रूरत होती है और सेंट्रल बैंक उसे पैसा प्रोवाइड करती है जो बदले में इंटरेस्ट चार्ज करती है, उसको बोलते हैं bank rate. याद रखना, repo rate short term के लिए होता है, bank rate long term के लिए होता है, बाकी सब बिल्कुल सेम रहता है। Open market operation, कभी-कभी अगर हमें मनी सप्लाई को कंट्रोल करना है, बढ़ाना है, तो ऐसे में आरबीआई क्या करती है, अपनी सिक्योरिटीज़ को बेच देती है और कभी-कभी खरीद भी लेती है, जिसको बोलते हैं open market operation. और आपको एलआरआर के बारे में तो पता ही है, CRR होता है जो हम, देखो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं यहाँ पर कि कॉमर्शियल बैंक के पास जो डिपॉजिट आती है उसका एक सर्टेन अमाउंट वो अपने पास बचा के बचा लेती है, बचा के रख लेती है अलग, उसे बोलते हैं एलआरआर। उसमें से जो उसने अपने पास बचाया उसे बोलते हैं SLR, और जो आरबीआई को दे दिया वो होता है CRR, ठीक है। ये हो गया। Custodian of foreign exchange reserve है, आप जानते हो आरबीआई के पास पैसा ही पैसा होता है तो वो रिजर्व अपने पास रखती है। अभी तक हम देखो समरी चार्ट पढ़ते हैं। सेंट्रल बैंक की क्या फंक्शन है, सबसे पहला करेंसी की अथॉरिटी, प्रिंट करने की अथॉरिटी उसके पास है except one rupees. Bankers to the government, फिर bankers to supervisor, custodian of cash reserve है, लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है, क्लियरिंग हाउस है, फिर एक कंट्रोलर ऑफ मनी सप्लाई है, custodian of foreign exchange है। कंट्रोलर ऑफ मनी सप्लाई में repo rate, bank rate, open market operation, legal reserve ratio, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio के हिसाब से वो क्या करती है, मार्केट को मैनिपुलेट करती रहती है, ठीक है। अब कॉमर्शियल और सेंट्रल बैंक में क्या डिफरेंस होता है ये आप खुद ही जान सकते हो कि सेंट्रल बैंक एक एपेक्स बैंकिंग सिस्टम है जो रूल्स को बनाने का काम करती है, कॉमर्शियल बैंक एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो जनरल पब्लिक के लिए काम करती है। सेंट्रल बैंक एक एपेक्स बैंकिंग सिस्टम है जबकि ये कॉमर्शियल बैंक एक छोटी सी सिस्टम है उसके आगे, और ये जनरली ऑन की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, वो प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों के द्वारा की जाती है। आरबीआई सोशल वेलफेयर पर काम करती है और कॉमर्शियल बैंक प्रॉफिट बेस पर काम करती है। आरबीआई के पास मोनोपोली पावर होती है नोट्स को छापने की, जबकि कॉमर्शियल बैंक के पास ऐसी कोई पावर नहीं होती है। ये आरबीआई कभी भी पब्लिक के साथ डायरेक्टली डील नहीं करती है, जबकि कॉमर्शियल बैंक पब्लिक के साथ डायरेक्टली डील करती है। सेंट्रल बैंक जो होता है वो एक प्रीशियस नेचर का होता है क्योंकि अकेला होता है, जबकि कॉमर्शियल बैंक तो कई सारी बैंक होती हैं। हमारे इंडिया की कॉमर्शियल सेंट्रल बैंक का नाम क्या है, आरबीआई, और कॉमर्शियल बैंक तो पता नहीं कितनी सारी हैं, Punjab national bank, state state bank of India, oriental bank of commerce, Canara bank, Dena bank, Lena bank, UCO bank, पता नहीं कितनी सारी हैं। अब बात करते हैं कि किस तरीके से सेंट्रल बैंक जो है वो मॉनेटरी सप्लाई को कंट्रोल करती है। दोस्तों ये वाला पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस वाले पॉइंट में आपको भगाना नहीं चाहता बिल्कुल भी, और मेरी बात को ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो इकॉनमी के अंदर कितना पैसा प्रिंट करना है, कितनी मनी सप्लाई करनी है, कितनी नहीं करनी है, ये कौन डिसाइड करता है, ये आरबीआई डिसाइड करती है। अब क्या होता है, ऐसे में हमारे पास दो टाइप की पॉलिसीज आती है, आपने कई बार सुना होगा monetary policy और fiscal policy. देखो fiscal policy वो पॉलिसी होती है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित की जाती है, और monetary policy वो पॉलिसी होती है जो आरबीआई के द्वारा निर्धारित की जाती है। क्या होता है ना, देखो आरबीआई एक अलग स्टैट्यूटरी बॉडी है, गवर्नमेंट एक अलग स्टैट्यूटरी बॉडी है, तो इन दोनों में फ्रिक्शंस आ जाते हैं। गवर्नमेंट कहती है हम बताएंगे कि कितना पैसा होना चाहिए, आरबीआई बोलती है हम बताएंगे कितना पैसा होना चाहिए। तो इसके लिए हमने दो पॉलिसी बना दी। गवर्नमेंट जब बताएगी कितना पैसा सर्कुलेट होना चाहिए तो वो कौन सी पॉलिसी के थ्रू बताएगी बताओ? fiscal policy के थ्रू बताएगी। और जब आरबीआई को उससे बताना होगा तो कैसे बताएगी? अपने monetary policy से। तो वही लिखा हुआ है कि monetary policy गवर्न करता है सेंट्रल बैंक और fiscal policy गवर्न करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। अभी क्योंकि हम आरबीआई के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ monetary policy के बारे में बात करेंगे, fiscal policy की बात नहीं करेंगे। monetary policy में भी दो होती है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेथड। क्वांटिटेटिव मेथड में repo rate को घटा बढ़ा के काम करते हैं और bank rate को घटा बढ़ा के बात करते हैं, एलआरआर को घटा बढ़ा देंगे, CRR को SLR को कर देंगे, ओपन मार्केट में सेल परचेज कर देंगे और reverse repo rate के साथ कम ज़्यादा कर सकते हैं। जबकि क्वालिटेटिव में क्या होता है, मार्जिन रिक्वायरमेंट होता है, मोरल सुएजन होता है और क्रेडिट राशनिंग होती है, ठीक है। चलो अब ये बेसिक टर्मिनोलॉजी तो मैंने आपको बताई थी, एक बार फिर से बता दूं। repo rate का मतलब क्या होता है, जब कॉमर्शियल बैंक सेंट्रल बैंक से शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेती है तो बदले में जो इंटरेस्ट देती है उसको बोलते हैं repo rate. Bank rate क्या होता है कि जब commercial bank long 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 term के लिए सेंट्रल बैंक से पैसा उधार लेती है तो बदले में जो इंटरेस्ट देती है उसको बोलते हैं क्या, bank rate. इसके बाद है लीगल रिजर्व रेशियो, कि हर कस्टमर जो पैसा डिपॉजिट करता है कॉमर्शियल बैंक उसका कुछ पार्ट डिपो अलग कर देती है रिजर्व के रूप में, उसे बोलते हैं लीगल रिजर्व रेशियो। उसमें से भी जो पैसा वो अपने पास रखती है उसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, और जो पैसा सेंट्रल बैंक को दे रही है उसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। वही चीज़ लिखी हुई आप पढ़ लेना एक बार, कैश रिजर्व रेशियो और ये रहा statutory liquidity ratio. Reverse repo rate क्या होता है, कल को कॉमर्स सेंट्रल बैंक को भी पैसों की जरूरत पड़ेगी, कभी कभी पापा को भी जरूरत पड़ जाती है, कल को अगर कॉमर्शियल सेंट्रल बैंक को पैसों की जरूरत पड़ेगी तो जब कॉमर्शियल बैंक उसे लोन देगा तो बदले में इंटरेस्ट जो चार्ज किया जाएगा कॉमर्शियल बैंक के द्वारा उसको बोलते हैं reverse repo rate, ठीक है। चलो ये हो गया। यहाँ पर हमारा जो बैंक का चैप्टर है वो पूरी तरीके से क्या हो जाता है, फिनिश हो जाता है। सो I hope guys कि आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आए। सो गाइस अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ आप कमेंट में मुझे ज़रूर सजेशन देना, क्योंकि आपके सजेशन मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं। And thank you so much guys हमें इतना सपोर्ट करने के लिए। मैं इसी तरह की वीडियो आपके लिए बनाते रहूँगा, अगर आप बस हमें सपोर्ट करते रहिएगा, ठीक है। So guys if you like the video give a big thumbs up and subscribe the channel and press the bell icon so that you notify all the time when I post new video on this YouTube channel. So guys आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए पीस आउट।